गोरकपूर न्यूज के सरप्रायो जखें मटकू मंगलम टावर गोलगर गोरकपूर दो दिवसी दोरे पर गुरुवार को अपने ग्रे जनपत गोरकपूर पहुचे प्रदेश के मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ ने सुक्रवार की सुभा लगाया जनता दरबार एक-एक फरियादियों की सुनी समस्या संबंदित अधिकालियों को निस्तारण के दिये आदे उत्तरप्रदेश में संगठित अपरात पूरी तरह समाप्त मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ ने किया 130 करोर रुपे से अधिक की विकास योजनाओ का लोकारपण वसिलन्यास कहा विकास ही छेत्र की पहचान इसका नहीं है कोई विकल शापूर धाना छेत्र में किसूरी के साथ हुए सामुहिक बलतकार में शामिल पाच अभ्यूक्तों को पुलिस ने किया गरिफ्तार, SSP ने किया खुलासा कहा सभी अभ्यूक्तों पर लगेगा रासुका अभ्यूदय यूजना के विद्यार्टियों के साथ मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ ने समवाद एवं मदन मुहन मालवे प्रद्रोगी की विश्विद्याले के दिस्टर लैबरेरी ग्यान सिंदू का किया सुभारम विद्यार्टियों से किया समवाद कहा मेरा धर्म है राश्च धर्म लक्ष निर्धायत कर करे सफलता हासुद मुख्य मंट्रियोगी आदितिनाथ के अधिक्स्ता में संपन्य हुई 10 करोन से अधिक लागत के निर्मार कारियों सहित विभिन विकास योजनाओं की समीक्षा बैठक कारियों में गती लाने के दिये निर्देश राजिसभा सांसत कमिशनर आईजी डियम एससपी सहित 3768 लोगों को लगाये गया कोरोना का वैक्सीन, 115 सरकारी बूतों और 15 प्राइविट बूतों पर लगाये गया कोवीद का ठीका गोरगपूर नियूस से बात करते हुए जिला विधिक सेवा प्राधीकरन के सचीव ने कहा महिला दिवस की आउसर पर साथ मार्ष को आयोजित होगा व्रिहद लोग अदालत पारिवारिक न्याले के विविन वादों के निस्तारण पर रहेगा जोड गोरगपूर में सुक्रुआर को मिले तीन नय कोरोना संक्रमित मरीज जिले में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या हुए 21,482 अब तक 366 कोरोना संक्रमित मरीज गवा चुके है अपनी जान 27 रहेगे एक्टिक मरीज स्यमो जॉक्टर सुधाकर पांडेने की पुष्ची और गोरगपूर आपस्टे ट्रिक्स एंड गाइनेकलोजिकल सुसाइटी द्वारा आठ मार्च को आई जित होगा अस्तन कैंसर वा बच्चेदानी के मुक्चे कैंसर के जाज का निसुर्ख सिविर झाल